तस्वीर में आपने पुलिस को नंगा नाच करते वे देखा किस तरह बीच सरक पर एक यूबक को बेरहमी से पीटा जा रहा है ऐसे पुलिस टूट पड़ी है मानो कोई आतंकबादी को उसने पकर लिया हूँ तस्वीर बिहार के सहरता जिले की है काम्यूनिटी पुलिस सिंग की मा भें बीच सरक पर ऐसे की गई जैसे कोई आतंकबादी पकरा गया हो और पुलिस उस पर तूट पड़ी हो जिले की पुलिस कफ़्टान लिपी सिंग है वहां के पुलिस अधिकारी बीच सरक पर नंगा नाच कर रहे है चार-पांच जबान मिलकर एक बाइक सवार युबक को बूरी तरीके से पीट रहे हैं और बात में जब इस बात की जानकारी होती है कि पीट रहे युबक भी आर्मी में जबान हैं तो अपना सारा गुसा उसके उपर लगा देते हैं और ऐसे टूट परते हैं जैसे मानो कोई आतिकवादी सहरसा के ठाना चौक पर मिल गया हो पूरा मामला आप समझ लीजिए ये पूरा मामला सहरसा के ठाना चौक का है यहाँ पर पुलिस वाहन चेकिंग कर रही थी इसी दारान गुजर रहे एक बाइक सवार युबक बगेर हैलमेट का था जैसे पुलिस ने रोका आओर पूछता शुरू कर दिया और अपना तैस दिखाने लगा हलांकि पहले तो तैस को युवक ने सहा और फिर युवक ने उसका प्रतिकार किया फिर मामला तू-तू-मेमे तक पहुचा लेकिन तू-तू-मेमे से यह कब मारपिट में बदल गई पता ही नहीं चला फिर क्या था चार-पाच जबान एक युवक पर इस तरह से तूट परे मालो कोई आतनकबादी सहरसा में ही मिल गया हो हलांके पुलिस को बात में इस बात की भी जानकारे मिली कि पिट रहे युवक आर्मी के जबान है फिर क्या था अपने दोगूने वेस में आकर पुलिस जबान उस पर परे और तब तक पीटे रहे जब उसका मन नहीं भर गया अब यहाँ मामला सोशल मीडिया पर पहुँच गया है किसी ने इसी बीच उसका वीडियो सूट कर लिया था और सोशल मीडिया पर यहाँ मामला वाइरल हो गया है जिसमें सहरसा पुलिस कप्तान स्पी लिपी सिंग सहित अन लोगों की खूब किरकिरी हो रही है क्यानकारी के मुताबिक पुलिस जिस यूबत को पीट रही थी वो एक आर्मी का जबान है जिसका नाम ब्रजेश कुमार है और सहरसा के सौरबजार थाना अंतरगत चंदवर गोंका रहने बाला है वो अमरित्तर में पदस्था पित है और अभी अपने घर आया हुआ था जिस समय वो पीटने लगा वो उसमें बाजार जा रहा था स्वीर में आप साब साब देख सकते हैं कि इस तरह से आर्मी के जबान को पुलिस लगतार पीट रही है मारने पीटे में एक्सपर्ट विहार पुलिस की जबान उसके गंजी को उठा कर उसे पीट रही है टीशत को उठा कर पीट रही है उसे कोई बचाने वाला नहीं है चार-पांच जबान इस तरह से तूट परे हैं जैसे उसे पीटे पीटे वहीं मार ही देंगे पुलीस का अमानुविय चेहरा इससे पहले भी सामने आया है जब एक अस्पताल में इलाजरत कैदी को दोनों हाथ पर बांथ कर उसे पीटा गया था उसे इलाज नहीं कर बाने दिया गया था इस तरह दूसरा मामला हाल ही में ये आया है जहां बीत सरक पर ही एक आर्मी को जाना चाहिए था इस तरह नंगा करके पीटने का अधिकार उसे किस कानून ने दिया कानून के रक्षक ही क्यों बीच बजार में बख्षक बन गए है लोगों ने करवाई का मांग किया है ये है को सी टाइम्स न्यूज नेटवर्क